दोस्तों नमस्कार। क्लास एट की mathematics में चैप्टर 16 प्लेइंग विथ नंबर्स पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो आइए हमारे इस वीडियो को एंजॉय कीजिए। So let us start. Here is first of all I want to tell you that digits in counting 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9 are digits. याद रखिएगा जीरो से लेकर नाइन तक जो काउंटिंग आप जानते हैं वो सभी डिजिट्स होते हैं और इन डिजिट्स के हेल्प से ही हम स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर को फॉर्म करते हैं। तो बाकी के जो हम इन डिजिट्स के हेल्प से जो काउंटिंग फॉर्म करेंगे वो सभी नंबर्स होंगे और यहाँ पे ये जीरो से लेकर नाइन तक क्या होंगे, digits. Now I want to tell you that the divisibility test, test of divisibility. So first of all I want to tell you that divisibility by 3. If the sum of the digits in the given number is divisible by 3, then the number is divisible by 3. मेरी बात को समझ रहे हैं? कोई भी नंबर दिया होगा उन सभी नंबर्स के आप डिजिट का पहले सम करेंगे और उस सम को थ्री से डिवाइड करेंगे। अगर डिवाइड हो जा रहा है तो वो पूरा का पूरा नंबर भी थ्री से डिवाइड होगा, चाहे वो कितना भी बड़ा क्यों ना हो। दूसरी बात करते हैं डिविजिबिलिटी ऑफ नाइन की। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, ए नंबर एन, कोई भी नंबर हो, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो, divisible by nine if the sum of its digit is divisible by nine. ठीक है, मेरी बात समझ रहे हैं ना? अगर नहीं समझे तो चलिए एक एग्जाम्पल देते हैं। यहाँ पे मैंने लिया एक नंबर वन थ्री फाइव। अब आपको ये बताना है कि ये नंबर थ्री से डिवाइड है या कि बिना बिना डिवाइड किए बताना है। तो देखिए इसका सम पहले फाइंड कीजिए। वन प्लस थ्री प्लस फाइव कितना हुआ दोस्तों? ये आपका हो गया नाइन। और नाइन थ्री से डिवाइड होता है कि नहीं होता है? इसका मतलब ये नंबर आपका थ्री से डिवाइड होगा। तो ये डिविजिबिलिटी टेस्ट थ्री है। अब डिविजिबिलिटी टेस्ट ऑफ नाइन की बात करते हैं तो एक और हमने यहाँ पे एग्जाम्पल ले लिया, मीन्स हमने लिखा टू फाइव सेवन एंड फोर। अब ये नंबर नाइन से डिवाइड होगा या नहीं होगा ये हमें बताना है। तो देखिए सबसे पहले हम इसका सम करेंगे, सभी डिजिट्स का सम बताइए। Two plus five plus seven plus four, तो टू और फाइव कितना हुआ दोस्तों? नाइन। नाइन में आप सेवन ऐड करेंगे तो नाइन में अगर आप सेवन ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा? सिक्सटीन। और सिक्सटीन में आप फोर ऐड करिए तो आपका कितना हो जाएगा? ट्वेंटी। ट्वेंटी नाइन से डिवाइड होता है क्या? नहीं होता है, तो ये नंबर आपका नाइन से डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे एक और बड़ा नंबर कर देते हैं, हमने इसको ले लिया नाइन, सेवन लिख दिया, ठीक है। तो अब इसमें सेवन और ऐड करिए तो ट्वेंटी तो पहले ही हो चुका था इसका सम, और ट्वेंटी में सेवन ऐड करेंगे तो कितना रिजल्ट आएगा? Twenty seven. ट्वेंटी सेवन दोस्तों नाइन से डिवाइड है, हाँ ट्वेंटी सेवन नाइन से डिवाइड है, इसलिए ये लार्जेस्ट नंबर भी नाइन से डिवाइड होगा। तो चलिए आइए यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं एक्सरसाइज 16.2 में। इन 16.2 के क्वेश्चंस का सोल्यूशन आप कैसे करेंगे, आइए एंजॉय कीजिए। So here is the first question for you. If two one y five is a multiple of nine where y is a digit, याद रखेंगे y digit है, नंबर नहीं है। डिजिट मैंने आपको पहले ही बताया जीरो से लेकर नाइन तक सभी डिजिट होते हैं। तो यहाँ पे जो y का वैल्यू होगा जीरो से लेकर नाइन ही हो सकता है, मतलब जीरो भी होगा, वन भी हो सकता है, two three four five six seven eight nine, इसके ऊपर नहीं होगा digit. What is the value of y, तो y का वैल्यू आपको फाइंड करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आपको डिविजिबिलिटी टेस्ट आपको पता है नाइन का, चूंकि ये नंबर जो है ना नाइन का मल्टीपल है, नाइन का मल्टीपल का मतलब ये नाइन से डिवाइड हो रहा है। तो आप लिखेंगे since given number is divisible by nine, therefore divisibility test आपको पता ही है, सभी को प्लस करेंगे two one y five equal to, आप इसके डिजिट का सम करिए तो two plus one plus y plus five. तो सबसे पहले क्या करते हैं हम, जितने भी डिजिट्स हैं उनका सम कर लेते हैं। तो बताओ टू और वन कितना हुआ, थ्री। थ्री में फाइव को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, थ्री में फाइव को ऐड करेंगे तो दोस्तों आएगा एट, और ये हो गया आपका y, ठीक है। अब देखिएगा कि हमारा नंबर जो है ना वो थ्री से, अ, नाइन से डिवाइड है। तो अब हम यहाँ पे क्या वैल्यू पुट करेंगे in the place of y, y की जगह पे क्या क्या वैल्यू पुट करेंगे कि हमारा ये नंबर नाइन से डिवाइड हो जाए। तो देखिए y की जगह अगर हम जीरो पुट करते हैं तो क्या हो सकता है, तो रिजल्ट एट ही रहेगा और एट कभी भी नाइन से डिवाइड नहीं होगा। तो y equal to zero, it is impossible, ये तो नहीं होगा।
अब हमने y की जगह वैल्यू लिया वन, तो जैसे ही हम y की जगह वन वैल्यू लेते हैं तो हमारा रिजल्ट क्या हो जाएगा दोस्तों, eight plus one, eight plus one nine होता है और नाइन तो नाइन से डिवाइड हो जाएगा। So this is the possible value, ये आपका आंसर हो सकता है। ठीक है, अब अगर हम y की जगह टू लिखते हैं तो देखिए y की जगह जब हम टू लिखेंगे तो टोटल हो जाएगा आपका कितना मालूम है, टोटल हो जाएगा टेन, और टेन कभी से कभी नाइन से डिवाइड नहीं होगा तो ये इम्पॉसिबल हो गया। Y की जगह हम थ्री लिखेंगे तो थ्री जब हम लिखेंगे तो टोटल हो जाएगा इलेवन, इसका मतलब इलेवन भी नाइन से डिवाइड नहीं होगा तो ये भी इम्पॉसिबल हो गया। इसके बाद y की जगह हम क्या वैल्यू पुट करते हैं, फोर पुट करेंगे तो फोर और एट ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व भी कभी नाइन से डिवाइड नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों अब हम y की जगह क्या लिखेंगे, फाइव, तो एट और फाइव कितना होता है थर्टीन, थर्टीन भी नाइन से डिवाइड नहीं होगा। और y की जगह अब हम लिखेंगे कितना, सिक्स, तो सिक्स भी आपका जब लिखेंगे तो सिक्स और एट हो जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन भी कभी नाइन से डिवाइड नहीं होगा। और y की जगह अब हम लेंगे सेवन, तो सेवन जब हम लिखेंगे तो फिफ्टीन रिजल्ट हो जाएगा, फिफ्टीन भी आपका नाइन से डिवाइड नहीं होगा। और y की जगह अब हम लिखेंगे एट, तो एट और एट सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन कभी, आ, नाइन से डिवाइड नहीं होगा तो ये भी नहीं हो सकता। और लास्ट आपका डिजिट एक ही बच रहा है, वो है y equal to nine, तो नाइन y की जगह लिखेंगे तो भी सेवनटीन ही आएगा, सेवनटीन इसका मतलब वो भी आपका नाइन से डिवाइड नहीं होगा। तो केवल और केवल एक ही डिजिट आपको मिला, वो डिजिट था y equal to one. So y equal to 1, this is the final answer of your question. So the number will be 2 1. Therefore the result is 2 1 and, uh, 1 5. This number is divisible by 9. So finally we can write that y equal to 1. This is the answer of your question. Okay, now let us another question. अगर आपको डाउट है तो एक क्वेश्चन और समझते हैं। So here is this question, एक और क्वेश्चन को समझते हैं, clear your doubt. So here is question that three one Z five is a multiple of three where z is a digit. या ध्यान रखेंगे z आपका फिर से डिजिट ही है। What might be the value of z, z का वैल्यू क्या हो सकता है? तो आपको रिजल्ट पता है, since number is divisible by 3. Therefore sum is also divisible by 3. तो आपका सम भी डिविजिबल होगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या करते हैं दोस्तों, इसका सम पहले फाइंड करेंगे। नंबर हमारे पास क्या है, number is that three one Z five. तो देखिए three plus one plus Z plus five, तो रिजल्ट क्या आ जाएगा दोस्तों, हम सभी पह-, सबसे पहले ये नंबर को ऐड, डिजिट को ऐड करेंगे। थ्री प्लस वन कितना हुआ फोर, फोर और फाइव कितना हुआ नाइन, नाइन में जेड को ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा नाइन प्लस जेड, क्योंकि जेड आपका वेरिएबल है, ये ऐड नहीं होगा। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या वैल्यू पॉसिबल हो सकती हैं जेड की। So dear here we will put either z equal to zero. जैसे ही हम जीरो पुट करेंगे तो रिजल्ट नाइन आएगा और वो नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। इसके बाद देखिए दोस्तों, फिर आपका कोई वैल्यू यहाँ पे होगा क्या? इसके बाद चूंकि नाइन थ्री से डिवाइड है और फिर अगला डिजिट है वो ट्वेल्व होगा जो थ्री से डिवाइड होगा, तो यहाँ पे z की इस प्लेस पर अगर हम फोर पुट करते हैं, ठीक है, तो थ्री पुट करते हैं तो अगला नंबर भी, आ, जो भी रिजल्ट मिलेगा वो थ्री से डिवाइड हो जाएगा। और इसके बाद फिर हम सिक्स अगर पुट करते हैं तो भी ये नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। और अगर हम यहाँ पे नाइन पुट करते हैं तो भी ये नंबर हमारा, अ, थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपके आंसर कितने होंगे, यहाँ पे दोस्तों हमारे आंसर हो जाएंगे। देखिए एक बार समझ भी लीजिए, जब आप z equal to क्या लिखेंगे, zero, z equal to zero, तो आपका रिजल्ट क्या हो जाएगा, nine plus zero equal to nine, तो ये थ्री से डिवाइड हो रहा है। इसके बाद z equal to आपने थ्री लिया तो आपका क्या हो जाएगा, तो आपका दोस्तों हो जाएगा ये नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व, और ट्वेल्व भी थ्री से डिवाइड होता है। फिर आपने z equal to क्या लिखा, सिक्स, तो देखिए नाइन प्लस सिक्स, फिफ्टीन आएगा और फिफ्टीन भी थ्री से डिवाइड होता है। Last में आपने z equal to nine लिखा तो नाइन प्लस नाइन ये भी दोस्तों एटीन होता है, एटीन भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो फाइनली आप कह सकते हो, चूंकि आपको डिजिट चाहिए थे और ये सभी डिजिट ही हैं जीरो थ्री सिक्स नाइन, तो फाइनली आप लिखोगे answer that is the value of three, the value of z, sorry, the value of z are zero, three, six and nine. So dear, this is finally your answer of this question.